हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Oppo A74 5G में और Mi 10i 5G में और देखते हैं बेस्ट फ़ोन कौन सा है। तो बात की जाए डिस्प्ले से, ओप्पो की है 6.5 इंच की, एम आई की है 6.67 इंच की और दोनों फ़ोन का रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। दोनों फ़ोन की जो स्क्रीन है वो है I P S L C display. दोनों में आपको पंच होल डिस्प्ले मिलती है और ओप्पो में आपको 19 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है, एम आई में है 120 हर्ट्ज़ का। और बात की जाए हार्डवेयर की तो ओप्पो का है स्नैपड्रैगन का 480 5G का, सी पी यू है two point zero gigahertz octa core का और एट नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है 619 का। और एम आई का जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का है सेवन फिफ्टी जी का फाइव जी है, सी पी यू है two point two gigahertz octa core का और एट नैनोमीटर्स का फिनफेट, जी पी यू है 619 का। बात की जाए बैक कैमरे की तो ओप्पो का है ट्रिपल, जो मेन है 48 पिक्सल का, फिर टू का, फिर टू का। एम आई का है क्वाड में, जो मेन है 108 पिक्सल का, फिर एट का, फिर टू का, फिर टू का। और बात की जाए फ्रंट कैमरे की, ओप्पो का है एट पिक्सल का और एम आई का है 16 का। और बात की जाए बैटरी की तो ओप्पो में है पाँच हज़ार एम एच की, एम आई में है चार हज़ार आठ सौ बीस एम एच की और दोनों की बैटरी नॉन है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। बात की जाए चार्जर की, ओप्पो में है एटीन वाट का, एम आई में है तैंतीस वाट का, दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है। और आपको ओप्पो में डुअल सिम मिलती है और एम आई में आपको ट्रिपल सिम मिलती है और दोनों की वारंटी है एक साल की, दोनों में कनेक्टिविटी है फाइव जी की। बात की जाए रैम की, ओप्पो में छः जी बी की, एम आई में है छः जी बी आठ जी बी की और ओप्पो की मेमोरी एक सौ अट्ठाईस जी बी की, एम आई में है चौंसठ जी बी अट्ठाईस जी बी की। और आपको ओप्पो में एंड्रॉइड इलेवन मिलता है, एम आई में एंड्रॉइड टेन। और बात की जाए प्राइस की तो ओप्पो का स्टार्टिंग है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और एम आई का स्टार्टिंग है बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों फ़ोन में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई फ़ोन लेना है तो आप जा सकते हो एम आई की ओर, ये बेस्ट है, बाकी आपकी चॉइस है।